Rahul Gandhi America दौरे पर हैं, जिससे बीजेपी खेमे में हलचल मच गई। तीन दिवसीय दौरे के लिए Rahul Gandhi टेक्सास के डलास पहुंचे हैं, जहां भारतीय प्रवासी और इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के सदस्यों ने उनका भव्य स्वागत किया। नमस्कार, मैं हूं शारदा सिंह आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Kantap. दरअसल कांग्रेस सांसद और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi अपने तीन दिवसीय यात्रा पर America पहुंचे। यहां उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास के स्टूडेंट से भारतीय राजनीति, इकोनॉमी और भारत जोड़ो यात्रा को लेकर बात की। इसके अलावा उन्होंने भारतीय प्रवासी से भी मुलाकात की। पित्रोदा ने America के टेक्सास में आयोजित एक कार्यक्रम में Rahul Gandhi के तारीफों में पुल बांधे। उन्होंने कहा, Rahul Gandhi का एजेंडा कुछ बड़े मुद्दों को संबोधित करना है। मैं आपको बता दूं कि वो पप्पू नहीं है, वो उच्च शिक्षित हैं, वो किसी भी भविष्य पर गहरी सोच रखने वाले स्ट्रेटेजिस्ट हैं। सैम पित्रोदा ने भाजपा पर हमला बोलते हुए कहा कि Rahul Gandhi की सोच का कोई तोड़ नहीं है। उनके पास एक ऐसा दृष्टिकोण है जिसको गलत दिखाने के लिए भाजपा ने करोड़ों रुपए खर्च किए। उन्होंने कहा कि भाजपा ने Rahul Gandhi के खिलाफ गलत दृष्टिकोण बनाने के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। बता दें कि Rahul Gandhi America पहुंचते ही अपने सोशल मीडिया पर तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, मैं डलास, टेक्सास, America में भारतीय प्रवासियों और भारतीय प्रवासी कांग्रेस के सदस्यों द्वारा किए गए गर्मजोशी भरे स्वागत से वास्तव में प्रसन्न हूं। मैं इस यात्रा के दौरान सार्थक चर्चाओं और व्यवहारिक वार्तालापों में शामिल होने के लिए उत्सुक हूं, जो हमारे दोनों देशों के बीच संबंधों को और मजबूत करेगा। इसके अलावा उन्होंने एक और पोस्ट कर लिखा, डलास ने मेरे यूएस दौरे की शानदार शुरुआत की है। टेक्सास विश्वविद्यालय में छात्रों और शिक्षकों के साथ मेरी बातचीत गतिशील और आकर्षक रही, जिसमें भारत में राजनीति, उत्पादन, कौशल सम्मान और हमारे राष्ट्रों के भविष्य को आकार देने में युवाओं और महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका पर विचारपूर्ण चर्चा हुई। भारतीय प्रवासियों को अपने संबोधन में मैंने भारतीय राजनीति के लिए आवश्यक प्रमुख मूल्यों पर जोर दिया, प्रेम, सम्मान और विनम्रता। मैंने हमारे संविधान में निहित सिद्धांतों को कायम रखते हुए भारत की समृद्ध विविधता, इसकी भाषाओं, संस्कृतियों और परंपराओं को अपनाने के महत्व पर प्रकाश डाला। America की तरह भारत राज्यों का एक संघ है, जहां सभी भाषाएं, धर्म, समुदाय समान हैं। भारतीय प्रवासी हमारे देशों के बीच एक महत्वपूर्ण सेतु के रूप में कार्य करते हैं और इन मूल्यों के प्रति उनकी प्रतिबद्धता हमारे दो महान संघों के बीच के बंधन को मजबूत करती है। मैं भारत की क्षमता को उजागर करने के लिए उत्साहित हूं और आने वाले दिनों में और अधिक सार्थक आदान-प्रदान की आशा करता हूं।
बहरहाल, Rahul Gandhi ने कार्यक्रम में बातचीत करते हुए कहा, भारतीय राजनीति में नफरत का माहौल है, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा के जरिए मोहब्बत और भाईचारे की राजनीति की शुरुआत हुई। उन्होंने भारत में रोजगार की समस्या को भी प्रमुख मुद्दा बताया और कहा कि इसका कारण ये है कि देश ने प्रोडक्शन पर ध्यान नहीं दिया। Rahul Gandhi ने चीन का उदाहरण देते हुए कहा, चीन ने अपने देश में प्रोडक्शन पर ध्यान दिया है, इसीलिए वहां रोजगार की समस्या नहीं है। भारत में अधिकतर चीजें मेड इन चाइना है। चीन की यह नीति उसे रोजगार देने में सफल बनाती है। आगे उन्होंने भारतीय बैंकों द्वारा बड़े व्यापारियों के कर्ज माफ किए जाने पर भी सवाल उठाया। Rahul Gandhi ने कहा, भारत में 25 लोगों का 16 लाख करोड़ रुपए का बैंक लोन माफ कर दिया गया है। इतने पैसे से कई इंडस्ट्रीज खड़ी की जा सकती थी, लेकिन जब हम कर्ज माफी की बात करते हैं तो मीडिया हमसे सवाल करता है। वही जब 16 लाख करोड़ रुपए माफ किए जाते हैं तब कोई सवाल नहीं उठाया जाता। भारत में गरीबी पर पूछे गए सवाल के जवाब में Rahul Gandhi ने कहा कि कुछ चुनिंदा लोगों को ही बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स और डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट दिए जाते हैं। उन्होंने कहा, सिर्फ एक या दो लोगों को सारे पोर्ट्स और डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट सौंपे जा रहे हैं, जिसकी वजह से भारत में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की हालात खराब है। छात्रों से संवाद के दौरान Rahul Gandhi ने संसद में विपक्ष की भूमिका और राजनीति में सुनने की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने कहा, सुनना बोलने से ज्यादा जरूरी है, क्योंकि सुनने में आप लोगों को बेहतर समझ पाते हैं। हर मुद्दों को उठाना जरूरी नहीं है, बल्कि उन मूलभूत मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए जो जनता के जीवन को प्रभावित करते हैं। Rahul Gandhi ने विपक्ष की जिम्मेदारियों पर चर्चा करते हुए भी कहा, विपक्ष जनता की आवाज है। आपकी जिम्मेदारी होती है कि आप सोच समझकर उन मुद्दों को उठाएं जो भारत के लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। यह काम आपको व्यक्तिगत दृष्टिकोण से नहीं बल्कि उद्योगों और किसानों जैसे समूहों के नजरिए से भी करना होता है। संसद के कामकाज का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा, जब आप संसद पहुंचते हैं तो एक युद्ध क्षेत्र की तरह होता है, जहां आप विचारों और शब्दों की लड़ाई लड़ते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह समझदारी और संवेदनशीलता से किया जाए। कांग्रेस सांसद और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत और इसके पीछे की वजह का खुलासा करते हुए कहा कि देश में सभी संवाद के रास्ते बंद हो गए थे। उन्होंने कहा, पहला सवाल ये है कि मैंने 4000 किलोमीटर की यात्रा क्यों की, इसकी जरूरत क्यों पड़ी? इसका कारण ये था कि भारत में संवाद के सभी रास्ते बंद कर दिए गए थे। हमने संसद में बोलने की कोशिश की लेकिन उसे प्रसारित नहीं किया गया। हमने मीडिया से संपर्क किया लेकिन उन्होंने हमारी बात नहीं उठाई। हमने कानूनी संस्थाओं में भी दस्तावेज प्रस्तुत किए लेकिन कोई परिणाम नहीं निकला। Rahul Gandhi ने बताया कि जब हर जगह से रास्ते बंद हो गए तो ये समझ में नहीं आ रहा था कि जनता तक कैसे पहुंचा जाए। तब अचानक उन्हें ये विचार आया कि अगर मीडिया और संस्थाएं जनता से जुड़ने का माध्यम नहीं बन पा रही है तो सीधे जनता के पास जाना होगा। इसका सबसे बेहतर तरीका था देश भर में पैदल यात्रा करना और यही उन्होंने किया। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। इस खबर पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं।